हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Samsung Galaxy F14 5G और आज के सुन में इसका otg test करेंगे और देखेंगे डिवाइस जो हार्ड ड्राइव को कीबोर्ड, माउस और USB Hub के जरिए इन सबको एक साथ एट दी एंड सपोर्ट करता है या नहीं। तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया अपलोड का आपकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता था। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So friends, सबसे पहले जो है सिक्सटी फोर जी बी का ये Pendrive है मेरे पास सैंडिस्क का, इसको कनेक्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है ये कनेक्ट होता है कि नहीं। यहाँ पर जो है हमें USB type A port भी देखने को मिल जाता है, सी टाइप पोर्ट भी देखने को मिलता है। तो डायरेक्ट यहाँ पर जो है फ़ोन के साथ कनेक्ट किया जा सकता है, ओटीजी की ज़रूरत नहीं है। तो मैं डायरेक्ट इसको कनेक्ट कर लेता हूँ और नोटिफिकेशन पैनल को अगर मैं नीचे करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो है ऐड हो चुका है, यूएसबी स्टोरेज एडेड लिखा रहा है। तो यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे सारे कंटेंट हमें जो है देखने को मिल गए जो भी Pendrive में। वीडियो एक बार प्ले कर लेते हैं, देखते हैं स्मूथली प्ले हो रहा है कि नहीं। तो ये देख पा रहे होंगे काफ़ी स्मूथली प्ले हो रहा है। मैं कहीं पर भी कट कर रहा हूँ तो बड़े आराम से कट हो रहा है, कोई इशू नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब ये Pendrive को काफ़ी ईजीली जो है चला लेता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पर जो है हम Lenovo के one T B hard drive को कनेक्ट करेंगे और देखेंगे हार्ड ड्राइव का कनेक्ट हो पाता है या नहीं। हार्ड ड्राइव कनेक्ट करने के लिए इसमें हमें जो है OTG का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये सी टाइप OTG मैंने बाय किया हुआ है, अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक मिल जाएगा। इसको जो है हम कनेक्ट करेंगे हार्ड ड्राइव के साथ, देन अब हम इसे फ़ोन के साथ जो है कनेक्ट कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर जो है कनेक्ट कर देता हूँ और अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर जो है कुछ ऑप्शन आ रहा है, ओपन हार्ड ड्राइव। अच्छा, तो यहाँ पर जो है स्विच करने को बोल रहा है, ये जो है सपोर्ट नहीं ले रहा है। देखिए यहाँ पर जो है portable hard drive is connected but always open smart switch when Lenovo portable hard drive is connected. तो स्मार्ट स्विच में ये कनेक्ट होने को बोल रहा है। अगर मैं ओके भी करता हूँ तो ये देखिए सैमसंग का जो स्मार्ट स्विच है इसमें जो है आपको कनेक्ट करने को बोल रहा है, डेटा ट्रांसफ़र वगैरह बैकअप वगैरह करके। देन यहाँ पर जो हार्ड ड्राइव कनेक्ट होगा, बट हार्ड ड्राइव में कोई वाइब्रेशन नहीं हो रहा है एज इट इज़, तो मुझे नहीं लगता यहाँ पर जो है कनेक्ट होगा स्मार्ट स्विच भी कनेक्ट करने के बाद भी। तो यहाँ पर जो है सैमसंग का जिनका अकाउंट होगा वो लोग जो है स्मार्ट स्विच में आराम से कनेक्ट कर पाएंगे, बट हार्ड ड्राइव यहाँ पर जो है कनेक्ट नहीं हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। बट मैंने एस एस डी एक बार जो है ट्राई किया था तो एस एस डी यहाँ पर कनेक्ट हो जाता है। मेरे फ्रेंड का था, मैंने जो है पहले ही ट्राई कर लिया था तो वो कनेक्ट हो जाता है। उसमें उसका पर्सनल फाइल था तो जनरली मैं यहाँ पर जो इसका एस एस डी नहीं दिखा पाऊँगा, बट वो कनेक्ट हो जाता है। बाकी यहाँ पर जो है कीबोर्ड माउस को कनेक्ट करके देखेंगे कीबोर्ड माउस ये कनेक्ट होता है कि नहीं। मेरे पास wireless keyboard mouse का कॉम्बो है, आप चाहे तो वायर, वायर कीबोर्ड माउस या फिर wireless keyboard mouse दोनों का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। वायर वाले में क्या थोड़ा सा यहाँ पर बैटरी आपका फ़ोन का ड्रेन करेगा, एट ए टाइम आप कीबोर्ड या फिर माउस ही कनेक्ट कर पाएगा। वायरलेस वाले में दोनों कनेक्ट कर पाएंगे। इस तरीके का जो है यूएसबी डोंगल आपको रिसीव होता है वायरलेस वाले में। बेस्ट Buy Link आपको नीचे मिल जाएगा wireless keyboard mouse का। जो भी सस्ता wireless keyboard mouse होगा ना, आप उन्हें बाय कर सकते हैं। वारंटी तो सेम ही मिलता है सब में।
तो इसको कनेक्ट कर लेते हैं, वही सेम OTG में कनेक्ट करना पड़ता है और ये कनेक्ट हो चुका है। अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं आपको टाइप करके, यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ के, तो देखिए के का टाइप हो रहा है और ईजीली यहाँ पर जो है फुल्ली कट हो जाएगा। इवन यहाँ पर जो है माउस दिखाते हैं तो ये देखिए यहाँ पर जो है माउस का कर्सल भी आपको देखने को मिलेगा, वाइट कलर का कर्सल है, ये देखिए ये नाच रहा है कर्सल। और यहाँ पर जो है आराम से हम जो है गैलरी को ओपन कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं, कैमरा ओपन कर सकते हैं, फ़ोटो वगैरह क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर टू एक्स, टेन एक्स, वाह, आराम से यहाँ पर जो है आप चाहें तो यहाँ पर टाइमर को भी लगा सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं, मैसेंजर जा सकते हैं। तो हर तरह का यहाँ पर जो है वर्क कर रहा है, माउस में जो है कोई भी इशू नहीं हो रहा है। अब यहाँ पर हम जो है थोड़ा एक्सट्रीम करने वाले हैं। मेरे पास है USB Hub और इसमें हम कनेक्ट करेंगे जो है कीबोर्ड, माउस और Pendrive को और देखेंगे जो एक साथ सपोर्ट करता है या नहीं। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर USB Hub को रेडी कर दिया है, कीबोर्ड, माउस और Pendrive को कनेक्ट कर दिया है और साथ साथ इसमें OTG को भी कनेक्ट कर दिया है। आप सिंपली जो है इसे करते हैं फ़ोन के साथ कनेक्ट और देखते हैं एट टाइम यहाँ पर दोनों चीज़ कनेक्ट होता है कि नहीं। तो नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं तो आप यहाँ पर देख पाएंगे दोनों जो है एट ए टाइम कनेक्ट हो गया है। यहाँ पर USB स्टोरेज पे अगर आते हैं तो ये जो है कनेक्ट हो गया। इवन यहाँ पर जो माउस से मैं स्क्रॉल करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर जो है माउस भी आ गया है। स्क्रॉल करते हैं, वीडियो प्ले करते हैं तो माउस से जो है देखिए वीडियो प्ले हो रहा है। माउस कनेक्ट हो गया, मतलब यहाँ पर आपका कीबोर्ड भी कनेक्ट हो गया है। कहीं पर भी कट कर रहे हैं आराम से कट हो रहा है। रिसेंट टैब को टैप कर रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं, ये देखिए ये जो क्लियर भी कर रहा है माउस, वाह काफ़ी अच्छा है। बाकी अब यहाँ पर जो है देखते हैं कीबोर्ड कनेक्ट हुआ है कि नहीं। तो मैं यहाँ पर टाइप करूँगा बी, तो बी टाइप हो रहा है, यानी कि कीबोर्ड भी इसने कनेक्ट कर लिया है। अब थोड़ा सा और एक्सट्रीम जाते हैं, क्योंकि USB Hub को इसने जो है कनेक्ट किया है। USB Hub के जरिए जो हम एक साथ दो Pendrive को कनेक्ट कर पाते हैं कि नहीं। तो मेरे पास एक और Pendrive है सोनी का सिक्सटीन जी बी वाला, तो इसको अब मैं कनेक्ट करने वाला हूं और देखेंगे क्या यहाँ पर जो है एट अ टाइम दो Pendrive का सपोर्ट हमें देखने को मिलता है। तो मैंने कनेक्ट कर दिया है और अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं तो जी हाँ, यहाँ पर जो है एट अ टाइम दो USB कनेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये देखिए यहाँ पर जो है दूसरे वाले को भी इसने कनेक्ट कर लिया है। अगर मैं यहाँ पर जो है होम में डायरेक्ट आ जाता हूँ तो आप यहाँ पर क्लियरली देख पाएंगे एक साथ दो USB है, एक USB स्टोरेज वन है, एक टू है, और दोनों में आप आराम से जो है प्ले, पॉज और साथ साथ यहाँ पर जो है कोई भी डेटा वगैरह ट्रांसफ़र ये भी कर पाएंगे।
इवन ये फ़ोन जो है रिवर्स चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, यानी कि आप इस फ़ोन के ज़रिए किसी और फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी होपफुली आपको जो है इसका otg test वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी वीडियो पसंद आता है डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है डिसलाइक भी कर सकते हैं। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए आरजे टेक्निकल्स के साथ।